रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ मयूरी श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं Prime TV. वक्त हो गया है बिहार की खबरों का। अमित शाह मिशन बिहार पर हैं, जहां उन्होंने जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि पूरे बिहार में जंगल राज है। साथ ही उन्होंने कहा कि मोदी सरकार गरीबों की सरकार है और मोदी सरकार से बिहारियों को डरने की जरूरत नहीं है। वहीं नीतीश पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि पीएम बनने के बाद नीतीश ने पीठ पर छुरा घोंपा है। Bhagalpur स्वास्थ्य विभाग की एसीएमओ ने नवगछिया अनुमंडल अस्पताल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने पीएचसी कर्मियों को परिवार नियोजन की योजनाओं का लाभ दिलवाने के लिए अभियान चलाने को कहा। वहीं एसीएमओ टीबी सेंटर पर भी गई, जहां एक कर्मी अनुपस्थित पाया गया, जिसके चलते एसीएमओ ने पदाधिकारियों को संजीदगी से कार्य करने को कहा। Bhagalpur में 20 अक्टूबर को नगर निकाय के लिए चुनाव होना है, जिसके चलते 16 से 24 तारीख तक नामांकन दाखिल किया जाएगा। वहीं इक्यावन वार्ड में प्रत्याशी अपना नामांकन कराने के लिए पहुंच रहे हैं। साथ ही वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने सभी थाना प्रभारियों को चुनाव को लेकर सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। मगध विश्वविद्यालय के छात्र पटना पहुंचे, जहां उन्होंने राज्यपाल का घेराव करने की कोशिश की। बता दें कि छात्रों की मांग है कि मगध विश्वविद्यालय में स्थायी कुलपति को नियुक्त किया जाए, साथ ही साथ जो सेशन लेट चल रहा है उस पर भी सुधार किया जाए। बांका के धोरैया प्रखंड में सरकारी चावल की कालाबाजारी जारी है, जिसको देखते हुए छापेमारी की गई। वहीं छापेमारी के दौरान चावल से भरे एक ट्रक को जब्त किया गया है, जिसके बाद जब्त किए गए ट्रक में से दो सौ सत्तावन बोरी अवैध चावल पाए गए। अब देखना यह होगा कि सरकारी चावल की कालाबाजारी करने वाले लोगों पर जिला प्रशासन क्या कार्रवाई करती है। कैमूर में मौसम बदलते ही लोग डेंगू का शिकार होने लगे हैं, जिसके चलते राज्य भर में लगभग 400 अधिक लोग डेंगू के शिकार हो चुके हैं और यह आंकड़ा रोज बढ़ रहा है। बता दें कि इन दिनों नगर निगम चुनाव कराने में व्यस्त हैं और शहर में कहीं भी ब्लीचिंग या फॉगिंग का छिड़काव नहीं हो रहा है, जिससे शहर में डेंगू का खतरा बढ़ रहा है।
जहानाबाद में इनकम टैक्स में कार्यरत कर्मचारी ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। इस घटना के बाद आसपास के लोगों ने स्थानीय नगर थाना को सूचना दी। वहीं मौके पर पहुँची पुलिस जांच में जुटी। पूरा मामला थाना क्षेत्र के मल्हा चक मोहल्ले का है। पीरपैंती के उच्च माध्यमिक विद्यालय के सरकंडा में शिक्षक ने दसवीं के छात्रों से फॉर्म भरने के नाम पर दो सौ पैंतीस रुपए ले लिए गए, जिसका वीडियो वायरल हो गया है। वहीं इसको लेकर प्रधानाध्यापक ने जानकारी दी कि अगर अनजाने में किसी छात्र से शुल्क के अलावा पैसे लिए गए हैं तो उस राशि की रसीद देते समय वापस कर दिया जाएगा, ताकि छात्र छात्राओं को किसी प्रकार की परेशानियों का सामना न करना पड़े। नवादा में शोभ मंदिर के निकट खूरी पुल के नीचे एक नवजात शिशु का शव मिला, जिसकी सूचना राहगीरों ने पुलिस को दी, जिसके बाद से ही इलाके में सनसनी फैल गई। सूचना पर पहुँची पुलिस ने नवजात के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। Bhagalpur में पीरपैंती प्रखंड क्षेत्र के बाबूपुर पंचायत में मासूम बच्चे की गंगा में डूबने से मौत हो गई। दरअसल बच्चा छठ घाट पर नहाने गया था। वहीं ग्रामीणों के सहयोग से मृतक के शव को निकाला गया, जिसके बाद सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बिहार की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
आप देख रहे हैं प्राइम।